हेलो फ्रेंड, मैं कविता वर्मा एक बार फिर से आप लोगों का हमारे चैनल में स्वागत है। जैसा कि सरकार के निर्देशानुसार 18 वर्ष से अधिक आयु वाले सभी लोगों को कोरोना वैक्सीन लेने के लिए registration करवाना होता है। बिना registration किए किसी को भी वैक्सीन नहीं दिया जाएगा। इसलिए सबसे ज़रूरी है कि हम registration करते हैं। तो registration कैसे करते हैं, तो चलिए आज सीखते हैं। आप एक नंबर से चार मेंबर का registration कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम गूगल पे आ जाते हैं। हम गूगल पे आ जाते हैं। गूगल पर आने के बाद हम वहाँ पे लिखते हैं CoWIN, C O W I N, CoWIN लिख के सर्च करते हैं। सर्च करते हैं तो देखिए ये पहला वाला ऑप्शन है, ये कोविन, इस पे हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद इस तरह से इंटरफेस खुलता है। तो देखिए सबसे पहले ऊपर यहाँ पे लिखा हुआ मिलेगा register sign in yourself. यहाँ पे आपको बिल क्लिक करना है। क्लिक करना है तो यहाँ पे हम क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद कुछ इंटरफेस आपके सामने खुलेगा। तो यहाँ पे जो है आपका मोबाइल नंबर लिखना है। तो चलिए यहाँ पे हम मोबाइल नंबर लिख लेते हैं। मोबाइल नंबर लिखने के बाद यहाँ पे गेट ओटीपी, यहाँ पे गेट ओटीपी है, इसे हमें क्लिक करना है होता है। तो चलिए हम यहाँ क्लिक कर लेते हैं गेट ओटीपी पे। क्लिक करने के बाद आपके नंबर पर ओटीपी आएगा। ओटीपी को आप वहाँ पे लिखेंगे तो थोड़ा देर वेट कर लेते हैं ओटीपी आने का। देखिए ओटीपी आ गया है तो हम ओटीपी को लिख लेते हैं। ओटीपी है हमारा three three one one seven zero one. ये लिख के हम वेरीफाई करते हैं। ओटीपी को लिख के हम वेरीफाई कर लेंगे। वेरीफाई कर लेते हैं। वेरीफाई करने के बाद देखिए इस तरह से खुलेगा आपका। अब यहाँ पे आपको रजिस्टर करने का ऑप्शन, यहाँ पे रजिस्टर मेंबर आपको करना होता है। तो यहाँ पे हम क्लिक कर लेंगे। रजिस्टर मेंबर को क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह से खुलेगा। यहाँ पे आपको सबसे पहला ऑप्शन है आपको photo ID proof. Photo ID proof पर आपको क्लिक करना है। तो क्या आपका आईडी प्रूफ है, आधार है, ड्राइविंग है, पासपोर्ट है, ये सारा ऑप्शन है। मान लीजिए हम आधार कार्ड देते हैं तो आधार कार्ड पे क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ आपको आधार नंबर डालना होगा। फिर आधार कार्ड में क्या नाम है उसे लिखना होगा। फिर जेंडर आपका क्या है उसे लिखना है, मेल या फीमेल जो भी है उसे लिखना है। इसके बाद आपको date of birth, date of birth Aadhaar पे क्या लिखना है, सिर्फ ईयर लिखना है, पूरा डेट और मंथ नहीं लिखना है, सिर्फ ईयर लिखना है। देखिए यहाँ पे वाई वाई लिखा है, सिर्फ साल लिखना है। लिखने के बाद यहाँ पे रजिस्टर का ऑप्शन है, रजिस्टर कीजिएगा तो आपका registration हो जाएगा और आपको इनबॉक्स पे मैसेज आ जाएगा कि कब आपका होगा। तो फ्रेंड, अगर आप लोगों को हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप उसे देख सकें। Thank you.